दोस्तों, आप देख रहे हैं mauryaji न्यूज़ चैनल। दोस्तों, CAA, NPR, NRC के बारे में लोग समझने लगे हैं। इससे कुछ देश को फायदा होने वाला किसी भी स्तर पर नहीं है। ये केवल लोगों को गुमराह करने के लिए CAA, NPR, NRC का उपयोग किया जा रहा है। मूलभूत जो जिन मुद्दों पे बात होनी चाहिए उन मुद्दों पर बात न होने के कारण आज जनता इसका विरोध अच्छी तरीके से कर रही है और वो सफल भी हो रही है। दोस्तों, आज सरकार जो है अपनी गलत नीतियों के कारण आज कटघरे में खड़ी है और उसकी कुर्सी जाने वाली है। आज विपक्ष न विरोध करके के जनता खुद विरोध कर रही है और सड़कों पर है। दोस्तों, आने वाले समय में ये मुद्दा अब बनता जा रहा है, देश बचाओ संविधान बचाओ मुद्दा बन गया है। अगर अपने हिंदुस्तान को बचाना है तो इन सब बातों को आगे करना होगा कि बेरोजगारी पे बात करनी होगी और शिक्षा पे बात करनी होगी। अगर किसी को रोजी रोटी कपड़ा मकान नहीं मिलेगा तो वो क्या करेंगे? इन सब मुद्दों से क्या लाभ है? CAA, NPR, NRC की से क्या लाभ है? आज देश की आर्थिक स्थिति स्थिति इतनी गड़बड़ हो चुकी है, इस पर सोचने की ज़रूरत है, इस पर मीडिया को बात करने की ज़रूरत है। लेकिन मीडिया क्या कर रही है? चौथा स्तंभ मीडिया का, देश का चौथा स्तंभ मीडिया क्या कर रही है? आज मीडिया की हालत इतनी गड़बड़ है कि इन मुद्दों पर बात न करने के बजाय केवल हिंदू मुस्लिम का मुद्दा खोजने में लगी हुई है। दोस्तों, हिंदू मुस्लिम का मुद्दा अब नहीं चलेगा। अब जो चल रहा है देश बचाओ संविधान बचाओ का मुद्दा है, ना CAA NPR का मुद्दा है, न NRC का मुद्दा है, देश बचाओ संविधान बचाओ का मुद्दा है। दोस्तों दोस्तों आज इस समय ये दिक्कत आ रही है कि महंगाई इतनी बढ़ चुकी है और बेरोजगारी इतनी बढ़ चुकी है। आज बेरोजगारी ही अहम है। जो बेरोजगारी पे ना कोई मीडिया बात करता है, ना कोई सरकार बात करती है। ये CAA, NPR, NRC के बारे में बात करती है, जो कि अगर NRC आएगी तो गरीब बेचारे परेशान हो जाएंगे, जो इसमें के अधिकारी होंगे वो मालो माल हो जाएंगे। क्योंकि आप जानते हैं सरकार, भारत की जो सरकार है, सरकार के जो लोग हैं, अधिकारी हैं, कितने भ्रष्ट हैं। किसी कागज़ को बनवाने के लिए कौन परेशान होंगे? गरीब बेचारे परेशान होंगे। बड़े तो अपने पैसों से ही कागज़ बनवा लेंगे, उसे कोई ज़रूरत नहीं, सारे कागज़ उनके घर पर ही बनकर आ जाएंगे, लेकिन बेचारे गरीब ही परेशान होंगे। दोस्तों, इससे किसी प्रकार का लाभ नहीं है। अगर देश को बचाना है तो NPR, N C, NRC इन मुद्दों को भूलो, संविधान बचाओ देश बचाओ मुद्दा अपनाओ। और यही हो भी रहा है और हैदराबाद में बहुत बड़ा प्रो, प्रोटेस्ट हुआ, उसमें जो है 20 लाख लोग इकट्ठा हुए। ये बहुत बड़ा, बहुत बड़ी बात है देश दोस्तों, देश के लिए। आज आज ऐसा लगने लगा है कि हिटलर शाही शासन है और सरकार झुकना नहीं चाहती है देशवासियों के, लेकिन देशवासियों के अंदर जुनून है कि वो सरकार को झुका के रहेंगे, उनको अपनी गद्दी से उतार के रहेंगे, क्योंकि ये देश किसी की बपौती नहीं है। हिंदुस्तान किसी किसी की बपौती नहीं है। ये देश देश के लोगों से चलता है, अर्थात जनता से चलता है। लोकतांत्रिक अधिकार हैं जो संविधान में समाये हैं, उस संविधान से चलता है। अगर संविधान ही नहीं रहेगा तो देश कहाँ रहेगा, तो लोकतंत्र कहाँ रहेगा। इसलिए दोस्तों, संविधान को बचाना है तो देश को बचाना है। और इन्हीं सब बातों से अब आप बताइए ये कैसा होना चाहिए, देश बचाने के लिए हम लोगों को आगे आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, और बेरोजगारी जैसे मुद्दे पे बात होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, आप कमेंट के माध्यम से बताएं दोस्तों। धन्यवाद।